हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर visual art history with nivi, जहां मिलती है आपको कला से संबंधित संपूर्ण जानकारी। तो आज की जो वीडियो होने वाली है वो हमारी होने वाली है मुगल शैली पर। मुगल शैली के आरंभ से लेकर मुगल शैली के अंत तक की बात हम धीरे-धीरे करेंगे। तो सबसे पहले आज की जो वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बाबर तथा हुमायूं की काल की कला, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। इससे पहले हमने आपको राजस्थानी शैली की संपूर्ण वीडियोस दे रखी हैं। पहाड़ी शैली अभी नहीं हुई है, आपको मैंने दक्षिणी शैली का पूरा डिटेल में वीडियो दे रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं मुगल शैली की। तो मुगल शैली का आरंभ कब हुआ, मुगल काल का आरंभ कब हुआ, मुगल शैली की नींव किसने रखी, मुगल काल की नींव किसने रखी, किसके समय में कौन से चित्रकार काम करते थे, कौन से राजा के समय में कौन से चित्रों का निर्माण हुआ, इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। तो स्वागत है आपका क्लास में और चलिए हम शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। सबसे पहले हम मुगल शैली की बात करते हैं। तो जैसा कि हमने नाम ही लिया मुगल शैली, मुगल शैली मतलब भारतीय तथा ईरानी शैली के मिश्रण से बनी हुई एक शैली जिसको नाम दिया गया मुगल शैली। ईरान से आई कला, ईरानी कला के मिश्रण से और भारतीय, भारत की मूल कला के मिलाने से जो कला निर्मित हुई, जो शैली निर्मित हुई, वो मुगल शैली कहलाई। पंद्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक इसका समय रहा। किसका? मुगल शैली का, मुगल काल का नहीं रहा इसका समय। पंद्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक मुगल शैली का समय रहता है। आप सभी को मैंने शुरुआत में ही बताया कि भारत की कला को जब सांस्कृतिक पुनरुत्थान काल हुआ तो चार भागों में उसे बांटा गया और उसे किन, किस आधार पर बांटा गया, तो क्षेत्रगत आधार पर बांटा गया। ठीक है, क्षेत्रगत आधार पर इसे बांटा गया था। तो जिसमें आपको चार शैलियां देखने को मिलती हैं। कौन-कौन सी मिलती है? दक्षिणी मिलती है, ठीक है, राजस्थानी, और यहाँ मध्य में मुगल और पहाड़ी। तो ये चारों शैलियों को हम पढ़ेंगे और यहीं से आपको लगभग चालीस पचास परसेंट क्वेश्चन आपको यही चारों शैलियां मिलके दे देती हैं। तो ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। जिसमें हम पढ़ रहे हैं मुगल शैली, तो जिसका निर्माण किसके मिश्रण से हुआ, तो भारतीय तथा ईरानी शैली को मिलाकर बनी है, क्वेश्चन आ जाता है तो आपको ध्यान रखना है। अगला आता है भारतीय कला का द्वितीय स्वर्णकाल इसे कहा जाता है। भाई क्यों कहा जाता है द्वितीय स्वर्णकाल, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि भारतीय कला का द्वितीय स्वर्णकाल, आप बताएं, यहाँ पर आपसे क्वेश्चन है कि भारतीय कला का स्वर्णकाल, खाली स्वर्णकाल अगर कहें तो किसे कहेंगे?
किसको कहा जाता है भारतीय कला का स्वर्णकाल? कला का स्वर्णकाल है मतलब यहाँ पर केवल चित्रकला की बात नहीं हो रही, यहाँ संगीत का निर्माण भी हुआ, यहाँ साहित्य भी बहुत अच्छा लिखा गया, यहाँ पर स्थापत्य भी बहुत अच्छा था और यहाँ पर मूर्तिकला भी एक अच्छे उसमें थी और यहाँ पर चित्रकला भी थी। तो मतलब पाँचों हमारी ललित कलाओं का पूर्णतः विकास हुआ, मतलब कला का स्वर्णकाल कहा जाता है। प्रथम स्वर्णकाल आपसे पूछा मैंने तो किसे कहा जाता है? गुप्त काल को कहा जाता है, ठीक है, गुप्त काल को कहा जाता है। इसके बाद जब आप भाई भारतीय कला का द्वितीय स्वर्णकाल कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? आप देखेंगे साहित्य अकबर के काल में बहुत अच्छा भक्तिकालीन साहित्य इसके समय में लिखा गया, ठीक है। इसके बाद जब स्थापत्य देखें शाहजहां के समय में कितना अच्छे से अच्छे स्थापत्य हुए, दुनिया के सात अजूबों में से एक आपका ताजमहल शाहजहां के काल में निर्मित हुआ। जब हम चित्रों की बात करें तो जहांगीर और अकबर के काल में बहुत अच्छे चित्रों का निर्माण हुआ, है ना। जब हम बात करें कि आपकी वास्तुकला की तो अच्छा अच्छे नमूने हमें मिल जाते हैं, चाहे फतेहपुर सीकरी देखें या फिर ताजमहल देखें, तो हर तरीके से साहित्य का। संगीत की बात करें तो तानसेन जैसा कवि, तानसेन जैसा संगीतकार जो है वो आपको अकबर के काल में मिल जाता है, मुगल काल में मिलता है। तो हर तरीके से भारतीय कला का द्वितीय स्वर्णकाल मुगल शैली को या मुगल काल को माना जाता है। मुगल वंश की स्थापना कब हुई थी? तो 1526 ईस्वी में बाबर ने की थी। इसको भी हम डिटेल में आगे देख लेंगे। अच्छा, मुगल शैली की नींव, अब यहाँ पर कंफ्यूज होंगे कुछ लोग, मैम जब आरंभ, जन्म, विकास, स्थान, प्रोत्साहन सब कुछ अकबर, तो नींव हुमायूं क्यों? और नींव इसलिए हुमायूं कि भाई किसी का घर बनता है, मैं सीधे आपको सामने के अर्थ से समझाती हूँ, किसी का घर बनता है तो उसमें एक नींव खोदी जाती है, ठीक है, और दो ईंट रखी जाती है, उससे नींव पूजन कर देते हैं। लेकिन इस, इससे मतलब ये तो नहीं हुआ कि ये पूरा बन गया, नहीं बनाना। अब इसके ऊपर जो तैयारी करके पूरा बनाता है तो वो कहा गया आरंभ किसने किया, तो वो अकबर ने किया। यहाँ पर शुरुआत इसी तरीके से दो ईंटें मतलब हमजानामा के चित्रण की शुरुआत हुमायूं ने कर दी, लेकिन आरंभ पूरे तरीके से किसने किया, तो अकबर ने किया। आप जब इसको बना बनू के बढ़िया सुंदर सजा कर तैयार करेंगे तो इसका चरम उत्कर्ष होगा, जो कि जहांगीर के समय में हुआ। तो अब इसको क्लियर रखना आप लोग, केवल नींव हुमायूं और बाकी चाहे प्रारंभ हो, जन्म हो, विकास हो, उत्थान हो, प्रोत्साहन हो, सभी अकबर के समय में जाएंगे। इन सभी का निर्माण या इन सभी का हम कह सकते हैं स्वरूप हमें कहाँ देखने मिलता है, अकबर के समय में। और मुगल शैली पर पूरी तरीके से यूरोपीय प्रभाव किसके समय में आ जाता है, तो शाहजहां के समय में आ जाता है। तो ये तो हुई आपकी मुगल शैली की मोटी मोटी बातें। अब इसके बाद हम और सारी छोटी छोटी बड़ी बड़ी सभी बातें देखेंगे। चलिए, अब हम बात कर लेते हैं भाई मुगल शैली पढ़ने से पहले पहले ये भी जान लें कि मुगल काल क्या था। तो मुगल काल 1526 से अठारह तक मुगल काल रहता है। मतलब मुगल शासकों ने भारत में 1526 ईस्वी से लेकर अठारह तक शासन किया, बाबर से लेके बहादुर शाह ज़फ़र तक। अठारह तक भारत में मुगलों का शासन रहता है, उसके बाद अंग्रेज़ों का शासन आ जाता है, ठीक है? अठारह सौ सत्तावन वैसे एक क्रांति की वजह से भी फ़ेमस है, लेकिन यहाँ पर आपको ये याद रखना है। अब हम जब शैली देख के आए थे ना तो पंद्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात थी, लेकिन जब हम संपूर्ण मुगल काल की बात करें तो 1526 से अठारह सौ सत्तावन तक है, ठीक है? मुगल वंश की स्थापना 1526 ईस्वी में अफगान के शासक इब्राहिम लोदी इब्राहिम लोदी को हराया किसने? पानीपत के प्रथम युद्ध ने, युद्ध में बाबर ने पराजित किया तो और बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की। अब आ जाए मुगल वंश की स्थापना किसने की? तो याद रखो भाई बाबर ने की, कब की? तो 1526 ईस्वी में की थी। किसको हराया था? तो इब्राहिम लोदी को हराया। मतलब मुगल शासकों के शासन से पहले भारत में जो शासक शासन कर रहे थे वो कौन थे? लोदी वंश शासन कर रहा था। लोदी वंश को हराकर आपका मुगल वंश अपनी स्थापना करता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अधिकांश भक्तिकालीन साहित्य इसी काल में लिखा गया और किसके समय में लिखा गया? तो मोस्टली अकबर के समय। भक्तिकालीन साहित्य की बात आएगी तो संपूर्ण समय की बात आए तो मुगल काल। वैसे अगर राजाओं में बात की जाए तो अकबर के समय होगा। और क्यों होगा जी? तो याद रखो रामचरितमानस जो हमारा भारत का सबसे पवित्र माना जाता है और जो सबसे अच्छा महाकाव्य है, इसकी रचना भी आपके मुगल काल में हुई, वो भी अकबर के समय में हुई, तुलसीदास ने लिखा। दूसरा सूरदास, सूरदास के काव्य का सृजन आपके अकबर के समय में हुआ है ना। तो ऐसे जब आप देखोगे कि बहुत सारा साहित्य किसके समय में लिखा गया, तो अकबर के समय में लिखा गया, मोस्टली अकबर के समय में आपको भक्तिकालीन साहित्य देखने को मिलेगा। अब भक्तिकालीन क्या था? देखिए हिंदी साहित्य में जब आप चलते हैं आदिकाल, आदिकाल के बाद रीति मध्यकाल, मध्यकाल में आपको दो शाखाएँ मिलती हैं। मध्यकाल में भक्तिकाल, भक्तिकाल की दो होती हैं, एक सगुण एक निर्गुण। सगुण जिसमें रामकृष्ण थे, राम का कृष्ण का या वैष्णव धर्म का अनुपालन किया गया था, और दूसरा जो था वो था निर्गुण जिसमें आपके कबीर आए। तो कबीर ने भी इन्हीं के समय में साहित्य सृजन किया, या साहित्य कबीर पढ़े लिखे थे नहीं तो उन्होंने अपने दोहे गाए थे, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है।
मुगल चित्रकला में मुगल शासकों की इच्छा के अनुसार चित्रण किया जाता था, ठीक है। मुगल चित्रकला मुगल शासकों की इच्छा के अनुसार विकसित हुई, ये नहीं था कि चित्रकार के मन में जो आए वही बना ले, ये जो कहेंगे वही बनाना पड़ेगा, चाहे ग्लोब पर खड़ा हुआ शाहजहां बनाना हो, चाहे मैडोना को पकड़े जहांगीर बनाना हो, चाहे आप अकबर को दावत करते देख लें, चाहे जो भी चित्र देख लें, चाहे जिस किले की घेराबंदी देख लें, तो वो सब इनकी इच्छा के अनुसार चित्रकार कार्य करते थे। आज की तरह नहीं कि मन में जो आया वो बना दिया। मतलब इनको अगर अच्छा लग रहा है कि हमको एक रानी के साथ बैठे बनाना है तो चित्रकार रानी के साथ बैठे बनाएगा, भले इनकी शकल अच्छी ना हो, है ना। <laughs> तो इस लिए इस कला को दरबारी कला भी कहा गया। क्या कहा गया? दरबारी चित्रकला के नाम से जाना गया। दरबारी मतलब चित्रकार को दरबार में बैठाकर उससे अपने मन का चित्रण करवाते थे। तो मुगल चित्रकला को अन्य किस नाम से जाना जाता है? दरबारी कला के नाम से जाना जाता है। ये तो वही मुगल काल की बात। अब हम चलते हैं मुगल वंश के संस्थापक की ओर, फिर उसके चित्रकार की ओर। चलिए, तो अब हम बात करते हैं जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की। ये जहर से युक्त नहीं थे, इनका नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। इनका पूरा नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था, ठीक है। किसका? बाबर का। इनका शासनकाल 1526 से 30, मतलब महज चार साल इन्होंने शासन किया। भारत में इन्होंने महज चार साल, मतलब मात्र चार साल 26 से 30 तक शासन किया। अब जो व्यक्ति भाई चार साल शासन करे, वो बताओ अपना शासन संभाले, सत्ता संभाले, विद्रोह संभाले के पेंटिंग करवाए। हालाँकि बाबर कला प्रिय शासक था, इसको बहुत कला पसंद थी, पर इसके पास समय ही नहीं था कि वो कला का विकास कर पाता। वो अपने सत्ता, शासन और अपने, हम कह सकते हैं मुगल साम्राज्य को जमाने में था, अगर हम कहें अपने पाँव जमाने में था, पाँव जमाने में पड़ा था, तो इसलिए इसने जो है पेंटिंग्स पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया या चित्रकला पर ध्यान नहीं दे पाया। ऐसा नहीं है कि ये कला का विरोधी था औरंगजेब की तरह, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। अब एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि इसको एक उपाधि प्राप्त थी कलंदर की। कलंदर जो हम कह सकते हैं मल्ल युद्ध में पारंगत हो, जो कुश्ती में पारंगत हो, जो लड़ाई में अच्छा हो, युद्ध में अच्छा हो, तो इसलिए इसको क्या कहा गया था? कलंदर कहा गया था। याद रखना, क्या कहा गया था? कलंदर। बाबर का जन्म कब हुआ? तो चौदह सौ तिरासी ईस्वी में बाबर का जन्म होता है। और कहाँ होता है? तो अफगानिस्तान की फरगना रियासत में इनका जन्म होता है। किसका? बाबर का, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का। इनके पिता, अब क्वेश्चन ये भी आ सकता है भाई, इनके पिता तो उमर शेख मिर्जा जो कि तैमूर वंश के थे और परगना रियासत के शासक थे। भाई परगना रियासत में इनका जन्म हुआ तो ये परगना रियासत के शासक थे। अच्छा, एक क्वेश्चन है यहाँ पर, हालाँकि पेपर में नहीं आएगा लेकिन फिर भी पूछती हूँ, ऐसा कौन सा शासक है जिसका जन्म उसके पिता के राज्य में नहीं हुआ था। मतलब उस समय उसका पिता शासक नहीं थे, जब उसका जन्म हुआ तो वो कहीं पर भाग कर छिपे हुए थे। ये आपको कमेंट में बताना है, मैं कमेंट देखती हूँ आप लोगों के, तो आप लोग कमेंट किया कीजिए, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं बाबर की माता की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है। तुगलक निगार खानम, जो कि मंगोल वंश की थी, मंगोल वंश से संबंध रखती थी। कौन? तुगलक निगार खानम। इन्होंने अपनी आत्मकथा भी लिखी बाबर ने। भाई अब इतना सब कुछ कर डाला, लड़े भिड़े, चलो इतना टाइम मिल गया कि एक आत्मकथा लिख ले। तो इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी। देखिए जीवनी और आत्मकथा में अंतर होता है। जीवनी लिखता है कोई और, जैसे अकबर की जीवनी हम देख सकते हैं लिखी गई। अब यहाँ इन्होंने खुद लिखा। हम अगर आप, आपको अपने जीवन से संबंधित कोई कहानी सुनाए तो क्या कहलाएगी? आत्मकथा कहलाएगी, ठीक है। मैंने अपनी आत्मकथा आपके साथ शेयर की, ऐसे कहेंगे। तो तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा के नाम से इनकी आत्मकथा जानी जाती है। अच्छा एक चीज और है, यहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाता है कि किस भाषा में लिखी, तो मोस्टली लोग कह देते हैं कि भाई क्योंकि वो मुसलमान थे, क्योंकि उनकी भाषा उर्दू या फारसी थी तो फारसी में लिखा होगा, लेकिन ये बिल्कुल कंफ्यूज मत होना यहाँ पर। उन्होंने लिखी थी तुर्की भाषा में, और तुर्की भाषा में भी कौन सी तुर्की, तो चुगताई तुर्की। कौन सी? चुगताई तुर्की में इन्होंने इसका निर्माण किया था, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। जैसा मैंने आपको बताया कि समयाभाव के कारण वो इसका उत्थान नहीं कर पाए, लेकिन बाबर एक कला प्रेमी शासक थे। इन्होंने अपनी आत्मकथा में एक चित्रकार की प्रशंसा की है। ये क्वेश्चन यहीं से बन जाएगा, किसकी प्रशंसा की है, तो ये याद रखो। कमालुद्दीन बेहजाद की इन्होंने प्रशंसा की और उन्होंने लिखा क्या, बेहजाद एक कुशल चित्रकार था, किंतु वह दाढ़ी रहित युवा चेहरे ठीक से नहीं बना पाता था। भाई कारण था, देखिए दाढ़ी में बहुत सारा चेहरा छिप जाता है, जब आप बनाते हो तो बहुत सारा चेहरा आपका छिप जाता है, मात्र आपको होंठ बना देने होते हैं और मूछें बना देती हैं। जैसे छोटे-छोटे बच्चे भी झिंगल वेल बहुत अच्छा बना लेते हैं, है ना। हालाँकि बेहजाद बहुत अच्छा चित्रकार था, यहाँ हम उनके झिंगल वेल से इसकी तुलना नहीं कर सकते सेंटा क्लॉज से, लेकिन फिर भी जब दाढ़ी होती है तो चेहरा छिप जाता है और हमें महज इतना बनाना पड़ता है। तो लेकिन जब दाढ़ी रहित होगा तो चेहरे का आकार और बहुत सुंदर चेहरा, भरा हुआ चेहरा बनाने में हमें टाइम लगेगा, इसलिए वो दाढ़ी रहित युवा चेहरे अच्छे नहीं बना पाता होगा। जो किसने कहा, तो आपके बाबर ने कहा। किसके लिए कहा, तो बेहजाद के लिए कहा। ये याद रखना। एक चीज और याद रखना यहाँ पर कि मुंबईयान शैली का जन्मदाता भी आपका बाबर था, ठीक है। मुंबईयान, मुंबईयान शैली का जन्मदाता कौन था? बाबर था। और ये शैली कैसी थी? तो पद्य शैली थी, मतलब गाने वाली शैली थी, पदों में बद्ध मतलब पद्य। तो पद्य शैली, मुंबईयान शैली का जन्मदाता कौन था? तो आपका बाबर था। ये भी आपको याद रखना है। चलो अब हम देखते हैं बाबर कालीन चित्रकार। बाबर के समय में देखिए ज्यादा चित्रकार है नहीं, बस दो चित्रकार हैं, आपको यही दो याद रखने। सबसे ज्यादा दिक्कत होती है अकबर और शाहजहां और जहांगीर के समय के चित्रकारों को याद करने की। बाकी आप बाबर और हुमायूं के समय देखोगे तो मात्र दो तीन चित्रकार हैं जिन्हें आप बहुत आसानी से याद कर सकते हो। तो इनको तो याद ही रखो, ताकि कभी पेपर में अगर अकबर काल के निकालने हो तो इन दोनों को निकाल के किनारे खड़े कर दो कि तुम साइड हटो, तुम बाबर के समय के थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कमाल कर देने वाले कमालुद्दीन बेहजाद की, ठीक है। इनका नाम क्या था? कमालुद्दीन बेहजाद। पूर्व का राफेल इन्हें कहा जाता है। कमालुद्दीन बेहजाद को क्या कहा जाता है? पूर्व का राफेल कहा जाता है। अब राफेल कौन था? तो आपको याद होगा कि इटली में जब उच्च पुनरुत्थान काल में कला होती है, अपने बहुत चरम पर बहुत अच्छी कला होती है, तो उस समय तीन चित्रकार काम करते हैं, Leonardo da Vinci, Michelangelo और राफेल। तो राफेल जो था वो सबसे अच्छी मेडोनाओं का चित्र बनाता था, बहुत कोमल चित्रण के लिए जाना जाता था। तो पूर्व का राफेल किसे कहा गया? इन्हें कहा गया। तो पश्चिम का क्यों नहीं? क्योंकि पश्चिम का तो खुद राफेल ओरिजिनल था ना, तो इसलिए कमालुद्दीन बेहजाद को पूर्व का राफेल कहा जाता है। ये क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। फिर आती है ये आलेखन शैली में काम करने वाला चित्रकार था। अगला क्वेश्चन आप, आपका जो बेहजाद से बनेगा वो है कि ये किसके दरबार में काम करता था। देखिए बहुत ज्यादा डिटेल, कब जन्म हुआ, किधर हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, इतना आता नहीं है, क्योंकि भारतीय कला में इनका इतना महत्व है कि ये बाबर के समय में यहाँ पर कुछ काम किए थे, बस बाबर के, बाबर से संबंध रखते हैं, तो बस इतना याद रखना है। ये मिर्जा हुसैन बेगरा या सुल्तान शाह इस्माइल खां के दरबारी चित्रकार थे, ठीक है। कौन? कमालुद्दीन बेहजाद, ठीक है। तो इनको इतना याद रखना। और इनकी कला पर ईरानी, मध्य एशिया की कला का प्रभाव था। इसका भी कारण है, क्यों प्रभाव था भाई? ये ईरान से ही थे ना, तो ईरानी कला का प्रभाव होना लाजमी है। किसका प्रभाव होना लाजमी है? ईरान की कला का प्रभाव होना लाजमी है, तो ये आपको याद रखना है। अगला आता है शाह मुजफ्फर। बाबर के ही समय में एक चित्रकार और था शाह मुजफ्फर, जिसने प्रतिलिपियां बनाने में महारत हासिल कर रखी थी, मतलब किसी चीज की कॉपी कर लेता था बहुत अच्छी, ठीक है। यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ कि अकबर काल के किस चित्रकार को नकलची चित्रकार कहा जाता है? अगर आपको इसका पूर्व ज्ञान है तो मुझे बताएं, और आगे नहीं होगा ना तो फिर मैं बताऊंगी अगली वीडियो में। चलिए, प्रतिलिपियां बनाने के लिए प्रसिद्ध कौन था? तो आपका शाह मुजफ्फर, जो कि बाबर काल का था। शाहनामा जो कि ईरानी शासकों का इतिहास है, इसका चित्रण किसने किया था? तो शाह मुजफ्फर ने किया था। अब यहाँ पर क्वेश्चन आपके दो बन जाते हैं कि किसने किया, तो शाह मुजफ्फर ने किया, और है क्या?
है क्या? तो ये शाहनामा ईरानी शासकों का इतिहास है। किसका? ईरानी शासकों का इतिहास है। बाबर अपने साथ ईरान से शाहनामा की एक चित्रित प्रति लाया था और यही आप देखेंगे ना तो मुगल वंश का सबसे प्राचीन ग्रंथ, यहाँ पर चित्रित नहीं है, प्राचीन ग्रंथ है, ठीक है। सबसे प्राचीन अगर आए तो आपको याद रखना है कौन है, शाहनामा है, ठीक है। सबसे प्राचीन शाहनामा है। और अगर चित्रित की बात आए तो आप कमेंट में बताओ क्या होगा मुगल वंश का सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ और सबसे प्राचीन आपका शाहनामा है। दोनों में बस इतना अंतर है कि उसमें चित्रित है और ये खाली प्राचीन है, ठीक है। तो इसे लाया कौन था? बाबर लाया था, जो वर्तमान में कहा है तो Royal Asiatic Society of London में यह संग्रहित है। यह भी याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, पूछ लिया जाता है पेपर में, इसलिए तो वर्तमान में कहाँ संग्रहित है? Royal Asiatic Society of London में यह ग्रंथ संग्रहित है। कौन सा? शाहनामा, जिसे कौन लाया था? बाबर लाया था। कहाँ से लाया था? तो ईरान से लाया था। अब अगला जो शासक है, अगला जो शासक बाबर के बाद आता है, बाबर का बेटा हुमायूं। हुमायूं का नाम क्या था पूरा? तो आप देखेंगे नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं। हुमायूं वैसे सब हुमायूं के नाम से जानते हैं और कहते हैं कि पूरे मुगल सम्राट में, मुगल शासकों में सबसे जो है बेकार किस्मत इन्हीं की थी, ऐसा कई साहित्यकारों ने लिखा है, ठीक है। तो नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं, जिनका जन्म कब हुआ था? 1508 ईस्वी में काबुल में हुआ था। कहाँ हुआ था? काबुल में हुआ था। इनका शासनकाल की हम बात करें तो 1530 में जब बाबर का देहांत हो जाता है, बाबर की मृत्यु हो जाती है, तो 1530 में ये शासन करने बैठते हैं गद्दी पर। 1540 में ये जाते हैं कन्नौज के युद्ध में शेरशाह सूरी से पराजित हो जाते हैं। ये 1540 में हार जाते हैं, जिसके कारण ये हारने के कारण ये भाग जाते हैं अमरकोट होते हुए अफगानिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान चले जाते हैं। तो 1530 से 40 10 वर्ष इधर शासन करते हैं, फिर ये पूरी मेहनत करते हैं और 1555 में फिर युद्ध करते हैं और ये 1555 में फिर शासन करते हैं, छप्पन तक करते हैं, ठीक है, कितने? छप्पन तक ये शासन करते हैं। तो यही यहाँ पर कहानी है कि 1540 में कन्नौज के युद्ध में इन्हें शेर शाह सूरी हरा देता है और ये अमरकोट होते हुए अफगानिस्तान जाते हैं। जब ये अफगानिस्तान जाते हैं तो वहां ईरान के शासक जो थे शाह ताहमस्प, शाह ताहमस्प जो था खुद में एक बहुत अच्छा चित्रकार था, वो स्वयं। तो अब जब आप देखते हैं इसमें कि ये भाई 40 में भगा, शेरशाह सूरी से पराजित होकर अमरकोट होते हुए अफगानिस्तान चला गया। अब अफगानिस्तान जब यहाँ गए तो वहां पर अफगानिस्तान के ईरान के शासक थे शाह ताहमस्प, इनके दरबार में ये रहे और यहाँ पर कला को बहुत प्रोत्साहन दिया जाता था। तो यहाँ इन्होंने देखा कि भाई कला को प्रोत्साहन दिया जाता है, कला के प्रति इनका रुझान ज्यादा हुआ। फिर ये हुमायूं, इन्होंने क्या किया, बैरम खां की सहायता से 1555 में दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया। किस पर कब्जा कर लिया? तो दिल्ली पर कब्जा कर लिया। और दो चित्रकार, ठीक है, कौन से चित्रकार? दो, जिनमें आपके दो चित्रकार थे, एक अब्दुल समद शिराजी और मीर सैयद अली, इन दोनों को ये अपने साथ में ले आए थे बाद में, ठीक है, पहले नहीं लाए थे, ठीक है। शाह तहमास्प के यहाँ ये काम देखा इन्होंने चित्रकारों के प्रति, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में काबुल पर अधिकार जब लेते हैं तो अब्दुल समद सिराजी और मीर सैयद अली जुदाई दोनों चित्रकार ये अपनी सेवा में लगा लेते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब ईरान से वापस लौटते समय जब ईरान से आ रहे थे, भाई ईरान में कला वाला देख के आए, बड़े प्रभावित हुए, तो वहां की कला देख के आए, ये बड़े प्रभावित तो थे ही, आ रहे थे अपने साथ ये चित्रकारों को भी रखते थे। तो यहाँ जब लौट रहे थे तो इनके खेमे में एक कबूतर आके बैठ गया और इन्होंने क्या किया, इसके पंख काटे और चित्रकार को उसके चित्र बनवाने के लिए दे दिया। पंख काटकर कबूतर के चित्र बनवाए और फिर उस कबूतर को छोड़ दिया। तो इस तरीके से भारत में, सॉरी, मुगल शैली में सबसे पहले पक्षी चित्रण किसने करवाया, तो हुमायूं ने करवाया। हुमायूं के समय सबसे पहले पक्षी चित्रण होता है, वो भी एक पर कटे कबूतर का। अब इसके बाद हम हुमायूं काल के चित्रकार देख लेते हैं। चित्रकारों की जब बात करें तो मीर सैयद अली जुदाई, जैसा कि मैंने बताया ना, ईरान से इनको लाता है ये मीर सैयद अली जुदाई। अब हम देखते हैं मीर सैयद अली जुदाई जो कि हुमायूं के समय में भारत आता है और ये सफवी शैली का चित्रकार था। किसका चित्रकार था? सफवी शैली का चित्रकार था। और ग्राम्य जीवन में चित्र बनाने का सिद्धहस्त था, मतलब गांव के लोगों का चित्रण बहुत अच्छा करता था। ग्रामीण जीवन हम जिसे कहते हैं, आज हमारे यहाँ छोटे छोटे बच्चे ग्रामीण दृश्य बनाते हैं, वो बहुत अच्छा चित्रकार था ग्रामीण जीवन का, ठीक है। तो ग्राम्य जीवन का बहुत अच्छा चित्रण कौन करता था, तो आपको याद रखना है मीर सैयद अली जुदाई करता था। अगला आता है ख्वाजा अब्दुल समद सिराजी, दूसरा चित्रकार जिसका नाम क्या था, ख्वाजा अब्दुल समद सिराजी। सिराजी पशु पक्षी चित्रण में सिद्धहस्त था। क्या करता था? पशु पक्षियों का चित्रण बहुत अच्छा करता था अब्दुल समद शिराजी। तो दोनों में अंतर है, दोनों को इंपॉर्टेंस देनी है, दोनों महत्वपूर्ण है, याद रखना, दो ही तो हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं हुमायूं काल के चित्रकार। तो सबसे पहला हुमायूं काल के चित्र, तो हुमायूं और उसके वंशज बहुत इंपॉर्टेंट चित्र है। मुगल काल में वंशावली का चित्रण सबसे पहले जिसने करवाया वो आपका हुमायूं था। मुगल काल में वंशावली का चित्रण करवाने वाला कौन था? हुमायूं था। और इसका चित्रकार कौन था? तो मीर सैयद अली ने हुमायूं और उसके वंशज नामक चित्र चित्रित किया था, जिसमें इसके वंशज ऊपर से देखते हुए बनाए गए थे। दूसरा चित्र है अकबर अपने पिता को चित्र भेंट करता हुआ। अकबर अपने पिता को चित्र भेंट करता हुआ, ये चित्र किसने बनाया था? तो अब्दुल समद सिराजी ने बनाया था। एक मीर सैयद अली ने बनाया और दूसरा अब्दुल समद सिराजी ने बनाया। इसका संग्रह कहाँ है? तो गुलिस इसका चित्रकार कौन था? तो अब्दुल समद शिराजी था। अकबर अपने पिता को चित्र भेंट करता हुआ, क्योंकि अकबर ने इन्हीं दोनों के संरक्षण में कला भी सीखी थी, ठीक है। इसका संग्रह कहाँ है? तो गुलिस्ता पोथी खाना तेहरान में इसका संग्रह है। मुगल वंशावली का सर्वप्रथम चित्रण किसने करवाया था? तो हुमायूं ने करवाया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद हम यहाँ के चित्रित ग्रंथ देख लेते हैं। हुमायूं काल के चित्रित ग्रंथ, तो भाई हमजा नामा जो मुगल शैली का सबसे पहला चित्रित ग्रंथ जिसका चित्रण हुआ सूती कपड़े पर, किस पर? सूती कपड़े पर इसका चित्रण हुआ था। और इसको अन्य किस नाम से जानते हैं? तो दास्ताने अमीर हमजा या वीरवर की साहसपूर्ण यात्राओं व युद्धों का वर्णन, जिन्होंने अलिफ लैला देखी होगी, कुछ कुछ उसी से संबंधित यह यह आपका ग्रंथ है जिसका चित्रण किसने शुरू करवाया था? तो हुमायूं ने। और पूरा किसके समय में हुआ था ये आप कमेंट करके बताइए कि हमजानामा का चित्रण किसके समय में पूर्ण होता है। अच्छा, इसके चित्रण का उद्देश्य भी रहा था, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अकबर एक अशिक्षित शासक था, मतलब जो कि पढ़ा लिखा नहीं था, तो उसके चरित्र निर्माण के लिए हुमायूं ने इसका चित्रण करवाया था। और इस ग्रंथ के चित्रण में हुमायूं ने बहुत अच्छी कहानियों का संग्रह करवाया था ताकि अकबर जो उनसे साहसी बन सके, उनको देखकर साहसी बने। तो इसका प्रारंभ करवाया हुमायूं ने और पूर्ण किसके समय में हुआ? अकबर के समय में। अच्छा, जो हुमायूं के समय के चित्रित चित्र हैं, ठीक है, वो कहाँ है? ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में संग्रहित हैं। जो हमजानामा के चित्र हुमायूं के समय के हैं वो कहाँ संग्रहित हैं? तो ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में संग्रहित है। एक और ग्रंथ है नादिर उल मुल्क, हुमायूं शाही के नाम से जाना जाता है। इसका चित्रकार मीर सैयद अली था। इसका भी चित्रण कहाँ हुआ है? तो आपके हुमायूं के शासनकाल में मुगल शैली में हुआ है। फिर आता है नादिर उल उमरा, यह भी एक ग्रंथ था जो कि किसके समय में चित्रित हुआ? तो हुमायूं के समय में चित्रित हुआ। इतना ही याद करना आपके लिए काफी है। कुछ और पॉइंट है जिन्हें हम देख लेते हैं। अब हम बात करते हैं कुछ स्मरणीय तथ्यों की जो कि वन लाइनर में आपसे पूछे जाते हैं। तो अब्दुल समद द्वारा तैयार की गई चित्राकृतियां, जिन चित्राकृतियों को अब्दुल समद ने तैयार किया उन्हें जहांगीर द्वारा संकलित गुलशन चित्रावली में संग्रहित किया गया है। मतलब वो कहाँ संग्रहित है? तो जहांगीर ने गुलशन चित्रावली का एक संकलन बनवाया था या संकलन किया, उसमें ये संग्रहित है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। हुमायूं युद्ध में जब भी जाता था तो अपने साथ चित्रित पोथियां रखता था जिनको देखकर वह अपनी कला की पिपासा को शांत करता था, या हम कह सकते हैं कला के लिए कला चित्रों को देखकर सुकून प्राप्त करता था। और ये अपने साथ चित्रकार भी ले जाता था, जिसका प्रत्यक्ष उदाहरण है कि इसने कबूतर के पंख कटवा डाले थे। अच्छा, एक और कथन है कि हमजानामा हुमायूं के मस्तिष्क की उपज थी। यह वाक्य किसने कहा? तो आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन सीधे सीधे आता है पेपर में, इंपॉर्टेंट है। ये मुल्ला अलाउद्दीन कजवीनी ने कहा था और किसमें कहा था? तो नफीसुर मासिर में कहा था। ये इन्हीं का ग्रंथ था। आप पूछ लें नफीसुर मासिर का लेखक कौन है? मुल्ला अलाउद्दीन कजवीनी। मुल्ला अलाउद्दीन कजवीनी का ग्रंथ कौन है? नफीसुर मासिर, मासिर है। किसके विषय में बात की गई? तो हमजानामा के विषय में बात की गई।
अगला, हुमायूं ने अब्दुल समद व मीर सैयद अली की देखरेख में अकबर की चित्रकला का अभ्यास प्रारंभ करवाया था। मतलब अकबर को चित्रकला किसने सिखाई? तो मीर सैयद अली और अब्दुल समद सिराजी। भाई दो थे ही, इनके अलावा और जब कोई था ही नहीं तो सिखवाते किससे? तो सिखवाया किससे? तो अब्दुल समद सिराजी से सिखवाया था। तो ये थी कुछ आज की वीडियो। आज की वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में हम अकबर काल के चित्रकार, अकबर काल के ग्रंथ, उनका चित्रण, उनमें चित्रित चित्र, कितने चित्र हैं, किनका संग्रह कहाँ है, ये सारी चीजें आपको डिटेल में बताएँगे। तो फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, thanks for watching.